So friends welcome again to our advance structure series. तो आज के जो स्पेशल वाक्य हैं वो कुछ इस तरीके से हैं, ज़्यादा से ज़्यादा वो मुझसे बात नहीं करेगी, ठीक है। कभी ऐसा होता ना यार कोई बात नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा वो ऐसा नहीं करेगा, है तो, और या फिर ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे में बारिश शुरू हो जाएगी। जैसे कभी हम अंदाज़ा लगाते ना यार ना ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे में बारिश शुरू हो जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा दो बजे तक हम घर पहुंच जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हें हज़ार रुपये खर्चा करने पड़ेंगे। मतलब कभी इस तरीके की कंडीशन आती है कि हमें जब ये इस तरीके को बताना हो कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, इस तरीके की सिचुएशन होगी, तो वो वाली कंडीशन को हम अपने सेंटेंस में या वाक्य में कैसे बोलेंगे, ठीक है। हिंदी में तो हम ऐसे बोल देते हैं ज़्यादा से ज़्यादा ऐसा नहीं होगा, या ज़्यादा से ज़्यादा वो ऐसा नहीं कर पाएगा, या ज़्यादा से ज़्यादा इस काम में पाँच मिनट लगेंगे। तो इस तरीके के वाक्यों को जब हमें English में, English कन्वर्सेशन में कहीं पे बोलने की ज़रूरत पड़े तो हम किस तरीके का स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे। आज मैं पहले आपको इसका स्ट्रक्चर बताऊंगा, जैसे बताता हूँ, फिर उसके बाद सेंटेंस में यूज़ करके बताऊँगा, ठीक है। तो आइए सबसे पहले स्ट्रक्चर देखते हैं, इसमें स्ट्रक्चर हम किस तरीके से यूज़ करेंगे। और अभी तक आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो पहले स्ट्रक्चर देखते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इसके लिए लगेगा ये फ्रेज एट द मोस्ट, ठीक है। मोस्ट मतलब आपको पता है, ये सुपरलेटिव डिग्री जो है, तो मोस्ट, एट द मोस्ट, ज़्यादा से ज़्यादा। फिर उसके बाद आपका सेंटेंस जो भी किसी भी टेंस में हो, प्रेजेंट में हो, ठीक है, या फ्यूचर में हो या पास्ट में, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा वो ऐसा कर सकता था, तो इस तरीके में क्या होगा कि पास्ट का सेंटेंस लग जाएगा, लेकिन आपका जो इनिशियल फ्रेज है वो यही रहेगा एट द मोस्ट, इसका मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर है और अपने डेली कन्वर्सेशन में कई बार इस तरीके की स्ट्रक्चर की यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है, तो आप अच्छे से इसको प्रैक्टिस करें साथ में, और फिर ज़्यादा से ज़्यादा अपने डेली रूटीन के सेंटेंस में यूज़ करने की कोशिश करें, क्योंकि आप जितना इनको यूज़ करोगे सेंटेंस को उतना ही आपकी पकड़ बेहतर होगी। और एक बार मैं फिर से रिमाइंड कर दूँ, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, अपना स्ट्रक्चर कैसे रहेगा, एट द मोस्ट, उसके बाद जो भी सेंटेंस हो वो आपको प्रेजेंट में भी हो सकता है, पास्ट में भी हो सकता है, फ्यूचर में भी हो सकता है। आइए सेंटेंस देखते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पाँच मिनट लगेंगे। कोई काम होता है ना, कहते हैं यार ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पाँच मिनट लगेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटा लगेगा, तो कैसे बोलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, पहले हमने इसकी English लगा दी एट द मोस्ट, फिर इसमें पाँच मिनट लगेंगे तो it will take five minutes. जो भी काम है, जो भी ये चीज़ है यार, इसको होने में ना पाँच मिनट लगेंगे या दो मिनट लगेंगे, तो उसको ऐसे बोल सकते हैं हम, ठीक है। आप देख रहे होगे सेंटेंस जो है फ्यूचर का है, तो सिंपली हमने क्या करा, एट द मोस्ट लगाया फ्रेज, फिर उसके बाद it will take five minutes. तो होपफुली आपको ये कंसेप्ट थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा होगा। आप साथ में प्रैक्टिस करो और इसको फिर अपने डेली कन्वर्सेशन में भी इन सेंटेंसेस को यूज़ करने की कोशिश करो, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पाँच मिनट लगेंगे। एक और वाक्य देखते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे में बारिश शुरू हो जाएगी। कभी ऐसे बोलने की ज़रूरत पड़ती है ना दोस्तों के साथ या किसी के संग बैठे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे, ज़्यादा से ज़्यादा के लिए एट द मोस्ट, जैसे मैंने बताया आपको। फिर उसके बाद क्या रहेगा, एट द मोस्ट, उसके बाद एक घंटे में बारिश शुरू हो जाएगी, तो हमें लगानी है पहले बारिश शुरू होगी, तो इट विल स्टार्ट रेनिंग।
बारिश शुरू हो जाएगी, ठीक है, विद इन वन आवर, एक घंटे के अंदर या एक घंटे में, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे में बारिश शुरू हो जाएगी। At the most it will start raining within one hour, ठीक है। होपफुली आपको ये स्ट्रक्चर जो है धीरे धीरे क्लियर हो रहा होगा, क्योंकि आप जितने सेंटेंस देखोगे ना उतना ही ये स्ट्रक्चर क्लियर होगा। एक और सेंटेंस देखते हैं, एक और बात देखते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हम दो बजे तक घर पहुंच जाएंगे। जब भी कोई पूछ रहा होता है ना यार कितने बजे तक आ पाओगे, कि ज़्यादा से ज़्यादा हम शाम तक पहुंच पाएंगे, ठीक है, या ज़्यादा से ज़्यादा दो बजे तक पहुंच पाएंगे, दो बजे तक मतलब उससे पहले पहुंच जाएंगे वहाँ। तो एट द मोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा हम पहुंच पाएंगे, वी विल रीच होम घर पे बाई टू ओ क्लॉक, दो बजे तक, दो बजे तक या एक बजे तक, तो बाई वन ओ क्लॉक, ठीक है, बाई इवनिंग मतलब शाम तक। तो ज़्यादा से ज़्यादा at the most we will reach home by two o'clock, ठीक है, at the most we will reach home by two o'clock. एक और वाक्य देखेंगे हम आपको, जिससे होपफुली आपको एकदम से क्लियर हो जाएगा और आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हें हज़ार रुपये खर्च करना पड़ेंगे। कभी ऐसा होता है ना दोस्तों से बोलते हैं यार पार्टी कर लो या फिर ये काम कर लो, जरूर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है यार, ज़्यादा से ज़्यादा तेरे इतने खर्च होंगे या ज़्यादा से ज़्यादा ना सौ रुपये ही खर्च करवाएंगे तेरे। तो कैसे बोलेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एट द मोस्ट, और तुम्हें खर्च करने पड़ेंगे, you will have to spend सौ रुपीज़, ठीक है, सौ रुपये हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे, वन थाउजेंड रुपीज़। तो at the most you will have to spend one thousand rupees. इसमें मोस्टली आपके ना फ्यूचर के सेंटेंस ज़्यादा आएंगे, क्योंकि हम आगे की बात कर रहे हैं ना, एट द मोस्ट, ठीक है। तो हम मैं आपको सेंटेंस दे रहा हूँ, उसकी आप इंग्लिश बना के नीचे कमेंट बॉक्स में दें। ज़्यादा से ज़्यादा हम दो दिनों के लिए रुकेंगे, इसमें मैक्सिमम आपका फ्यूचर का सेंटेंस ही आएगा बाद में, ठीक है। इसकी आप इंग्लिश बना के नीचे कमेंट बॉक्स में दें। तो होपफुली आपको स्ट्रक्चर क्लियर हो गया होगा, आप अपने सेंटेंस में इसको अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा पाएँ। और मैंने इस तरीके के स्ट्रक्चर की प्लेलिस्ट जो है नीचे लिंक दे रखा है, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। थैंक्स।